हाई एवरिवन वेलकम पैक टो मैं यूटूब शैनल तो आज मैं प्लू के लिए लेकिया हूँ यह कलर फुल आई मेकप रुटॉरिल काफी मैट आई मेकप है और बहुत ही इस लुक अचिफ करना तो अगर आपको देखना हो कि मैंने इस लुक कैसे अचिफ के है तो प्लीज कि पर वाचिंग तो यहां पर आईशाड़ पैलेट के लिए मैंने यहां पर स्वीज बीटो का यह नाइन कलर आईशाड़ पैलेट रुस किया है यह काफी मैट मतलब पूरा शेड़ आपको इसमें मैट मिलेगा तो इसमें से सबसे पहले यह मैंने औरेंज औरेंज इसलेत ऑफ से मैं यहाप सक्कुक यहाई शेड-टो का निया यहां इस तरिके से आपको अप्लेयर करना है और साते साथ इसे अच्छे से ब्लेंड रूट करना है ताकि एसे से क्रीज लैंड वगलर अचा से बेंड हो जाए उसके बार वापस से मैंने यह औरेंज शोट लि स्वीस बीडर का concealer ली हूँ और यह मैंने flat brush ली हूँ अपने cut crease को half cut crease को raw करने के लिए तो इस तरीके से पहले मैं apply करती हूँ concealer आई के उपर देखती हूँ तो जहां पर मुझा mark मिलता है मैं बस वही तक अपनी cut crease को raw करती हूँ तो इस तरीके से मैं अपने half cut crease draw करती हूँ और flat brush के हैप से काफी अच्छे से easily apply भी हो जाता है उसके बाद अपने concealer को मैं set कर दूँगे white eyeshadow के helps से जो कि उसी palette में था फिर उसके बाद यह मैंने mauvi purple shade लिया है और इसको मैं अपने outer corner पर apply कर रही हूँ वही same मैंने brush लिया है जो मैंने transaction color apply किया था उसी brush के help से मैं इसको purple shade को apply कर रही हूँ और यहाँ पर मैं इसको V type में apply कर रही हूँ इस तरीके से फिर अब में यह dark brown shade ले रही हूँ और इसको मैं purple shade के उपर apply कर रही हूँ ताकि मैं और इसे अच्छे से डैप देने के लिए अब इसको apply किया है आउटर corner पर काफी smokey look देने के लिए मैंने इस तरीके से apply किया है black eyeshadow को तो यह dark purple shade बन गया है तो इस तरीके से आप color को mismatch मतलब match कर सकते हो कोई भी eyeshadow को match करने के साथ में फिर उसके बाद यह मैंने green shade लिया है और इसको मैं अपने center में अपने eye के जो eyeball होता है उसके center में महाँ पर मैं apply कर रही हूँ तो यहाँ पर मैंने brush को change कर लिया है यह fluffy flat brush है तो इसके help से मैं यहाँ पर अपलाए कर रहे हूं green shade को और purple और green shade के बीच में जो edge था उसको भी अच्छे से मैं blend करते जा रही हूं फिर अब मैंने यह dark pink shade लिया है और यह भी matte shade है और इसको मैं एक red brush के help से अपने inner corner पर अपलाए कर रहे हूं इस तरीके से और अब मैं यह 3 eyeshadow के edge बन गए थे उसको मैं अच्छे से blend कर दूँगे ताके color अलग-अलग ना देखे वो अच्छे से एक दूसरे के साथ में merge देखे और blend देखे eye makeup तो इस तरीके से आपको अच्छे से blend करना है एक दूसरे को color को अच्छे से merge करते जाना है उसके बात यह मैंने जो purple shade था उसको अपने lower lash line पर apply किया है चोटे से pencil brush के help से मैं यहाँ पर अपने lower lash line पर apply कर रही हूँ पीड़ाप में यहाँ पे Swiss beauty का यह liquid glitter लिया है और यहाँ पे pencil brush के help से यहाँ पे कटकी स्क्रूपर लाई इस तरीके से eyeliner को draw कर रही हूँ और दियान रखे कि आपको इस eyeliner को apply करते वक्त काफी precisely होना है काफी time दे कि इसको अप्लाय करना है ताकि यह फैले ना अगर फैल जाएगा तो आपका eye makeup खराबी हो सकता है उसके बात यह मैंने highlighter लिया है और इसके हैप से मैं हाप एक wing eyeliner draw कर रही हूँ और यह eyeliner काफी अच्छा है jet black है और matte finish देगा आपको और जो इसका applicator रहना वो काफी अच्छा है अगर आप beginners हो तो इसको यह eyeliner आप ज़रूर ट्राय करों और इसके हैप से काफी अच्छा है आपका पतले से पतला eyeliner draw हो जाएग तो इस तरीके से मैं हाप विंग eyeliner apply कर रही हूँ फिर उसके बाद मैं हाप इनर कॉर्णर के हाँ पर मैं एक pointy look दे रही हूँ इस तरीके से इससे क्या आपकी आइस काफी बड़ी दिखती है और अलग शेप मिलता आपके आइस को उसके बाद मैंने MN का mascara लिया है और यह का affordable eyeliner mascara है और काफी अच्छा भी है और इस तरीके से मैं हाप अपने lower lash line पर apply कर रही हूँ आप देख सकते हैं कि यह कितना अच्छे से मेरे eyelash को length provide कर रहा है और eyelash को separate भी नहीं कर रहा है काफी अच्छे से volume भी यह दे रहा है और यह काफी affordable है यह two hundred का मुझे मिल गया था flip card से तो यहाँ पर मैं अपने mascara च्छे से apply कर दूँगे उसके बाद यहाँ पर मैंने false eyelash भी apply कर दिया है off camera तो बस यहाँ पर मेरा look complete होता है I hope कि आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आए होगा वीडियो पसंद आ जाए तो इस वीडियो को like कर दीजे और मेरे सारे को subscribe कर मेर मेर शबखवे कर दो मझंद बादे कर दिया कि दो कि दो मैर बार मेर मेरकि और मेर कर दो होगा एज सक्षपनäss को श्राम वीडियो को जड़िग मेरे से दो इट थानके से तो यहाँ अजू कर दो को जिएू Getting Ima